Hello students, welcome to my youtubechannel Shz classes। तो आज इस वीडियो में हम जो class12th की यूनिट 8 है dblockelements उसका क्वेश्चन 16 देखेंगे। इससे पहले हम इसके 15 क्वेश्चन वन बाय वन डिस्कस कर चुके हैं, आप चाहें तो चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, describe the preparation of potassium permanganate. हमें बतानी है पोटासियम permangnate की preparation. How does the acidified permanganate solution react with. हमें बताना है कि जो अपना ये permanganate इसका सॉल्यूशन बनेगा वो आयरन के साथ कैसे रिएक्शन देगा, एस ओ टू के साथ और ऑक्सालिक एसिड के साथ कैसे रिएक्शन देगा। हमें बतानी है इनकी आयनिक इक्वेशंस। तो देखो सबसे पहले हम देखते हैं प्रिपरेशन। तो इसकी प्रिपरेशन हम कैसे करते हैं, सबसे पहले हम लेते हैं क्या, एक पायरोलुसाइट और पायरोलुसाइट जिस जो इसका नाम क्या होता है एम एन ओ टू, ठीक है। जब हम इसमें क्या मिलाते हैं, सिंपल अपना पोटासियम हाइड्रोक्साइड, कोई भी एल्कली मेटल हाइड्रोक्साइड मिलाते हैं और साथ में कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या ऑक्सीजन मिला ली हमने या तो के एन ओ थ्री मिला लिया, उससे हमें क्या मिलती है, सिंपल अपना ये मिल जाता है क्या, पोटासियम permangnate. कैसे, क्या क्या बोला हमने, एम एन ओ टू मिलाया, साथ में हमने के ओ एच मिलाया और या तो हमने ऑक्सीजन दिया तो कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट डाला है। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे, हमें क्या चाहिए था, के टू एम एन ओ फोर और साथ में यहाँ से क्या निकल जाएगा, एच टू। अब देखो इस इक्वेशन को होना चाहिए बैलेंस। बैलेंस कैसे, यहाँ पे जो पोटाशियम है वो 2 है, लेकिन यहाँ पे पोटाशियम 1 है, तो ये किया हमने। उसके बाद जो बैलेंसिंग होगी वो किसकी होगी, यहाँ से देखो टू के ओ एच तो हो गया, लेकिन ऑक्सीजन की बैलेंसिंग फिर भी नहीं होगी क्योंकि यहाँ से पी कितने हैं, 2 4 6 और यहाँ पे कितने 4 1 5। तो इसकी बैलेंसिंग के लिए हम यहाँ पे 2 लगाते हैं। जैसे हमने ये 2 लगाया तो यहाँ पे अपने पोटासियम पी की बिगड़ गई, तो यहाँ पे हम लगाएंगे फोर के ओ एच। ऐसे यहाँ पे मैंगनीज 2 है तो यहाँ पे हम लिखेंगे two M N O two, four के ओ एच ओ टू। अब हमें बैलेंसिंग हो गई अपनी, यहाँ तक हो गई। अब एच की बैलेंसिंग बचती है, एच यहाँ पे 4 है, यहाँ पे 2 है, तो अब अपनी इक्वेशन है वो बैलेंस हो चुकी है। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे कि potassium permanganate is prepared by fusion of MnO2, जिसको हम क्या बोलते हैं, पायरोलुसाइट बोलते हैं, MnO2 with N, N alkali metal hydroxide, ठीक है। तो क्या दिखाना है हमें, एम एन ओ टू की reaction with alkali metal hydroxide and साथ में हमें डालना कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जो हमने क्या ले लिया यहाँ पे ओ टू ले लिया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है। ये तो अपनी हो गई ये रिएक्शन। लेकिन क्या होता है अपना जो एम एन ओ फोर होता है, के टू एम एन ओ फोर, जब हम इसमें डालते हैं अपनी एसिड तो वहाँ से क्या मिलती है हमें, डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन देखने को मिलती है। तो डिसप्रोपोर-, डिसप्रोपोर्शनेशन, प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन कैसे, डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन क्या होती है, जिसमें एक ही एलिमेंट का उस ऑक्सीडेशन और रिडक्शन अलग-अलग प्रोडक्ट में हो। Oxidation and reduction in one reaction क्या है, oxidation and reduction in one reaction. तो कैसे दिखाएँगे हम इसको कि देखो यहाँ से हम अपना क्या है के टू एम एन ओ फोर, तो के टू एम एन ओ फोर को हम क्या लिख सकते हैं, M N O four two negative, क्योंकि यहाँ से हो जाएगा टू के प्लस और तो ये क्या बचाएगा M N O four two negative. तो जब हम इस अपने M N O four two negative में एसिड क्या देते हैं, अपने एच प्लस, एच प्लस देते हैं, तो वहाँ से हमें जो रिएक्शन मिलती है उसमें क्या मिलता है हमें, M N O four two neg-, M N O four negative plus में एम एन ओ टू और साथ में एच टू ओ। इसकी बैलेंसिंग हमें करनी होती है। देखो यहाँ से जो मैग्नीज है दो एक तीन है, यहाँ पे एक ही है, तो यहाँ पे हम तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो हमें बैलेंसिंग चाहिए हाइड्रोजन्स की, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन यहाँ पे जो होते हैं अपने, यहाँ पे वन वन टू है, तो यहाँ पे हम टू लगा देते हैं क्योंकि हमें यहाँ पे थ्री एम लिया है, ठीक है। उसके बाद हमें ऑक्सीजेशन, ऑक्सीजन के बैलेंसिंग करनी होती है, तो ऑक्सीजन की बैलेंसिंग के लिए यहाँ पे हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जैसे यहाँ पे ऑक्सीजन बैलेंसिंग होगी तो यहाँ पे हाइड्रोजन की बैलेंसिंग के लिए हमें फोर से मल्टीप्लाई करना होगा। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, four S plus M N O four negative M N O, ठीक है। अब हम देखते हैं इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट। तो यहाँ पे जब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे तो क्या होगी, एक्स जिसकी हमें निकालनी होती है माइनस में प्लस में, यहाँ पे फोर इक्विवेलेंट ऑक्सीजन के तो फोर, ऑक्सीजन पे चार्ज होता है माइनस टू का, इज इक्वल टू ओवरऑल जो चार्ज होता है उसके, X is equal to minus X minus eight is equal to minus two. तो यहाँ से जो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो होती है प्लस सिक्स। यहाँ पे जब हम इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे तो एक्स इज माइनस में यहाँ से जिसकी निकालनी होती है उसके लिए एक्स, उसके बाद प्लस में फोर, यहाँ पे चार्ज ऑक्सीजन पे minus two is equal to जो टोटल चार्ज होता है माइनस वन। तो यहाँ से जो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होगी वो प्लस सेवन।
ठीक है, उसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे x minus four is equal to zero, charge कोई है नहीं तो x is equal to plus four. तो यहाँ पे plus seven to plus plus six to plus seven गया है, तो यहाँ पे ये क्या हुआ है अपना सिंबल यहाँ से यहाँ तक जाने में अपना हुआ है ऑक्सीडेशन, और यहाँ पे प्लस सिक्स है, यहाँ से प्लस फोर गया है तो यहाँ से यहाँ तक जाने पे अपना होता है रिडक्शन। ठीक है, तो ये अप, हम ये इक्वेशन भी यहाँ पे दिखा सकते हैं। अब चलते हैं अब इसकी नेक्स्ट पे, इसमें क्या दिखाना है हमें, जो भी अपना ये के किसकी रिएक्शन दिखानी है हमें, एसिडिफाइड परमैंगनेट के साथ, एसिडिफाइड परमैंगनेट की रिएक्शन दिखानी है, किसके साथ दिखानी है, आयरन टू आयंस के साथ, एस ओ टू के साथ और ऑक्सैलिक एसिड के साथ हमें दिखानी है। तो देखो यहाँ पे हम क्या लेंगे, M N O four negative plus में एट एच प्लस प्लस में five electron M N two plus और फोर एच टू। ये तो क्या रिएक्शन होती है, जो अपना परमैंगनेट होती है उसकी जो रिएक्शन होती है के एम एन ओ फोर की जो रिएक्शन होती है वो होती है, हमें बतानी है मैग्नेट के साथ, तो हमने ये ले लिया अपना सिंपल। यहाँ पे हमें बनाया था अपना ये पोटासियम परमैंगनेट, यहाँ से हमने यह क्या लिया अपना मैग्नेट निकाला है तो एम एन फोर नेगेटिव, इसकी जो रिएक्शन है हमें दिखानी है मैग्नेट की, परमैंगनेट की किसके साथ दिखानी है, आयरन के साथ, एस ओ टू के साथ, ऑक्सैलिक एसिड के साथ। तो पहले हमने इसकी खुद की इक्वेशन लिखी कि एसिड में इसका जो इन्वायरमेंट होता है वो कैसे होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये एम एन है, ये प्लस टू ऑक्सीडेशन में स्टेट में गया है, पॉजिटिव नेगेटिव को न्यूट्रलाइज करने के लिए हमें यहाँ पे फाइव इलेक्ट्रॉन लिए, साथ में एट एच प्लस लिए हैं। ठीक है, ये तो इसकी इक्वेशन हो गई। अब हम वन बाई वन इनकी इक्वेशंस बनाएंगे। तो जो ये होता है ये क्या करता है, एफ ई टू प्लस को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो ये क्या करेगा, एफ ई थ्री प्लस में बदल देगा, तो प्लस में इलेक्ट्रॉन होगा। अब यहाँ पे और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की बैलेंसिंग होनी चाहिए, तो यहाँ पे फाइव से मल्टीप्लाई हो जाती है, तो five F E two plus five F E three plus plus में फाइव इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे जब हम इन दो इक्वेशंस को ऐड करते हैं तो इससे ये कैंसिल हो जाता है और जो इक्वेशन हमें मिल जाती है वो क्या है, M N O four negative साथ में इसके five F E two plus plus में एट एच प्लस, इससे हमें मिलेगा एम एन टू प्लस साथ में five F E three plus plus में फोर एच टू ओ। ठीक है, ये हमें यहाँ से मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये अपनी फर्स्ट इक्वेशन थी। ठीक है, उसके बाद हम चलते हैं किस पे, एस ओ टू वाली पे। तो एस ओ टू होता है, इसका ऑक्सीडेशन होता है कहाँ पे, S O two to Sulphuric ions, sulphuric sulphurous ions मतलब S O four two negative में इसका जो ऑक्सीडेशन है वो हो जाता है। तो यहाँ से हम जब इसके इक्वेशंस बनाएँगे तो वो कैसे बनाएँगे, देखो सिंपल हम क्या करेंगे, पहले तो यही वाली इक्वेशन लिखेंगे, क्या एम एन ओ फोर, जब हमने इसमें डाला एट एच प्लस और यहाँ से इसमें डाला फाइव इलेक्ट्रॉन्स, तो वहाँ से हमें मिलेगा एम एन टू प्लस साथ में फोर एच टू ओ। ये तो हो गई जो इसकी खुद की इक्वेशन है। अब हमें बनाना है क्या, एस ओ टू से S O four two negative हमें बनाना है, ठीक है। अब देखो पहले हम लिखते हैं इसकी इक्वेशन को, यहाँ पे लिखेंगे हम क्या एस ओ टू, इससे हमें क्या बनाना है, S O four two negative हमें बनाना है। तो यहाँ पे जब हम इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे तो वो होती है प्लस फोर। कैसे, जिसके लिए निकालनी एक्स माइनस पे ऑक्सीजन पे माइनस दो होता है तो दो है तो माइनस टू टू जा four is equal to zero, तो x is equal to plus four. यहाँ से इसकी ऑक्सीजन स्टेट देखेंगे तो x is equal to minus four, यहाँ पे प्लस फोर माइनस टू, क्योंकि ऑक्सीजन पे होता है माइनस टू का charge is equal to minus two, तो x minus eight is equal to minus two, तो एक्स की ऑक्सीडेशन स्टेट होती है प्लस सिक्स। तो हमें जाना है कहाँ, प्लस फोर से प्लस सिक्स में, ठीक है। अब देखो यहाँ से यहाँ जाना है तो क्या हुआ होगा कि यहाँ पे कोई ना कोई एच टू ओ का इक्विवेलेंट हमने ऐड किया होगा। एच टू ओ का इक्विवेलेंट जैसे ही हमने यहाँ पे ऐड किया तो यहाँ पे क्या होगा, इस इक्वेशन को अब हमें बैलेंस करना है। तो यहाँ से देखो सबसे पहले यही देखेंगे हम कि जैसे यहाँ पे पॉजिटिव फोर था और यहाँ पे पॉजिटिव सिक्स है, तो यहाँ से यहाँ जाने के लिए रिमूवल ऑफ टू इलेक्ट्रॉन्स हुआ होगा, हुआ होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, ऑक्सीजन भी हमें बैलेंस करने हैं, ऑक्सीजन हमें वैसे तो हम निकाल नहीं सकते, ऑक्सीजन हमें बैलेंस करने हैं। तो यहाँ पे एस ओ टू है, एस टू ओ का एडिशन हमने क्यों दिखाया, S O two, S O two से एस ओ फोर में गया तो वो दो ऑक्सीजन भी तो कहीं से आई होंगी जो जिसने एस ओ टू को एस ओ फोर में ऐड किया। तो यहाँ पे दो ऑक्सीजन डालने के लिए हमने क्या किया, सिंपल टू एच टू ओ से मल्टीप्लाई किया। अब जैसे हमने यहाँ पे टू एच टू ओ डाला तो ऑक्सीजन बैलेंस हो गई, अपनी सल्फर बैलेंस हो गई। हमें एटम्स को पहले बैलेंस करना, उसके बाद इलेक्ट्रॉन्स को, उसके बाद तो क्या होगा यहाँ पे फोर एच प्लस भी हमें दिखाना होगा, ठीक है। तो हमने अपनी ये इक्वेशन दिखाई सिंपल क्या कि एस ओ टू और टू एच टू ओ है, साथ में इसमें हमें क्या मिला S O four two negative और टू इलेक्ट्रॉन और फोर एच प्लस। हमें क्या पता होता है, हमें इन दोनों के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बैलेंस करने होते हैं। अब देखो फोर और टू को तो हम कैसे भी बैलेंस नहीं कर सकते, कैसे कर सकते हैं, बस इसको तो हम टू से मल्टीप्लाई करें और इसको हम फाइव से, तभी दोनों में टेन इलेक्ट्रॉन हो पाएँगे। तो कैसे लिखेंगे हम इसको, two M N O four negative plus में सिक्सटीन एच प्लस प्लस में टेन इलेक्ट्रॉन, साथ में हमें मिलेगा two M N two plus plus में एट एच टू ओ। ऐसे यहाँ पे हम देखेंगे तो five S O two plus में टेन एच टू ओ, यहाँ से हमें मिलेगा five S O four two negative twenty H plus plus में टेन इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। जब हम इन इक्वेशन को ऐड करेंगे तो इस टेन से ये टेन इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएँगे। यहाँ पे सिक्सटीन एच प्लस है, यहाँ पे ट्वेंटी एच प्लस है तो यहाँ पे अपने फोर एच प्लस बच जाएँगे, तो यहाँ पे हम लिखेंगे फोर एच प्लस इस साइड बचेंगे। तो लिखो वन बाई वन लिखते हैं, two M N O four negative, sixteen H plus और ट्वेंटी एच प्लस होने की वजह से यहाँ से पे फोर एच प्लस आ चुके हैं। अब यहाँ पे five S O two plus में टेन एच टू ओ, ठीक है, इससे हमें क्या मिला, two M N two plus. देखो यहाँ पे है अपने क्या एट एच टू ओ, यहाँ पे है टेन एच टू ओ, तो टेन एच टू यहाँ पे एट एच टू यहाँ, तो टेन में से एट गया तो यहाँ पे बचेंगे अपने टू एच टू ओ, और यहाँ पे हो गया अपना two M N two plus और साथ में बचेगा five S O four two negative, four H plus हमने लिख लिया है, ठीक है। तो अपनी बची इक्वेशन ये। अब हम चलते हैं इसके लास्ट सम पे, वो क्या है, इसकी इक्वेशन हमें दिखानी है किसके साथ, ऑक्जालेट आयन के साथ। तो जब हम इसको फर्स्ट पहला काम अपना क्या है, हम इसकी खुद की इक्वेशन लिखते हैं, M N O four eight H plus plus में five electrons M N two plus, इससे हमें क्या मिलेगा, प्लस में फोर एच टू ओ हमें मिलेगा, ठीक है। अब देखो इसकी इक्वेशन तो हमने लिख ली, अब दिखानी है इसकी ऑक्जालेट आयंस की। तो इसका जो ऑक्सीडेशन होता है वो किस में होता है, सी ओ टू में होता है। तो जब हमने इस ऑक्जालेट आयन से टू सी ओ टू बनाया, टू सी ओ टू क्यों बनाया, ऑक्सीजन भी बैलेंस करनी है और कार्बन भी बैलेंस करनी है। तो देखो यहाँ से टू सी ओ टू तो अपना हो गया कि दो कार्बन भी हो गई और चार ऑक्सीजन भी हो गई। अब हमें क्या करना होता है, बैलेंसिंग ऑफ चार्ज। सबसे पहले balancing of atoms, then balancing of charge. तो एटम्स की बैलेंसिंग हमने कर दी, अब चार्ज की बात आती है। यहाँ पे है टू नेगेटिव और इस टू नेगेटिव को यहाँ पे भी हमें टू नेगेटिव ऐड करना पड़ेगा क्योंकि इसको बैलेंस करने के लिए। ये हो गई अपनी इतनी। अब हमें चाहिए number of electrons is equal, equal चाहिए हैं तो हमें इसको तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पहले वाले की जैसे इसको फाइव से। जो इक्वेशन बनेगी अपनी क्या, two M N four negative plus में एट एच प्लस प्लस में टेन इलेक्ट्रॉन, यहाँ से two M N two plus plus में एट एच टू ओ, और साथ में यहाँ पे हम देखेंगे तो फाइव ये ऑक्जालेट के ion C C C O O negative O O negative, साथ में यहाँ से मिलेंगे हमें five ten C O two और साथ में टेन इलेक्ट्रॉन्स। जब हम यहाँ से इस इक्वेशन को बैलेंस करेंगे तो हमें मिलेगा two M N O four negative eight H plus है, यहाँ पे एट एच है, और जब हमने इसकी की है टू से मल्टीप्लाई तो क्या हो जाएँगे सिक्सटीन, तो सिक्सटीन एच प्लस और साथ में five C two O four two negative, यहाँ से हमें मिलेगा two M N two plus ten C O two और साथ में एट एच टू ओ, ठीक है। हमें क्या देखना है, नेगेटिव पॉजिटिव और नंबर ऑफ एटम्स हैं वो बैलेंस्ड होने चाहिए। तो यहाँ पे जो अपना ये क्वेश्चन सिक्सटीन है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे क्वेश्चन सेवनटीन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.